का गट आफ यू आज हम लोग पढ转 पोड़ेंगे वेजिटेवल साइंस के अंतरगत G тобой के बारे में जिसे हिंदी में फूल गोभी कि नामसे भी जाना जाता है क्थो कावली सब्द क्यों यूज़ किया जाता या इसे फूल गोभी क्यों कहते हैं जो काउली फुलावर है उसमें बडुर 2 सब्सक्राइब ये समत्त है काउली चाहा है मतलब या उसमें काउली का स्वी स्जाबंन का थे सल कॉली तो काउली मतलब होता है क्या थाके जा वühren सब्द मिंस पतियों से घीरा हूए यानिक लेव का ऐसा अरेंजमेν्ट हो लेव से चारो तरफ से घीरा होुची कीड़ी साथ सब दूसरा चीज है फलावर सब्द है तो लीफ से क्या घीरा होगा याहनि की फ्लावर फूल होता है तरह इसलिए इसब वहले नहीं से कहल रहा जाता है लीफ से क्या है घीरा रहता है तो हिंदि में फूल को भी घाल और इसके पहले हम लोग पढ़ते Kindaи तो cabbage में क्या होता है कि सिर्फ पत्यों का समू होता है जो एक दूसरे से पूरी तरह से इस तरह का अरेंजमेंट होता है पत्यों के समू का एक head बनता है जिसे हम cabbage कहते हैं लेकिन उन्हीं पत्यों के बीच में अगर flower का arrangement हो रहा है तो उसे कावली flower कहा जाता कावली कैबेज या कावली mismus और वर्तुरN्य राथट alpha the water नहीं प्रावलेट्ी के और च क्लिए है और च को जब सकते है तो फ्लावर बर्ड खोने है नाो फ्लावर से गीरा है तो क्लिए कौई वावली प्लावर के होता है कैबेज के केस में क्या होता है कैबेज के केस में फ्लावर बर्ड नहीं होता है लीफ बर्ड होता है यानि कि लीफ का जो बर्ड होता है उससे वह तैयार होता है इसलिए वहां पर क्या होता है लीफ बर्ड होता है इसलिए उसके कैबेज ही कहा जाता है सिर्फ जो इसके पहले ब्रेस्का उल्रेसिया का ही था फैमिली के अगर बात करें तो कृष्टी फेरी फैमिली एक रोमोसोम नंबर जो है इसका 18 होता है गोभी कि अगर हम बात करें कि उपयोग क्या करते हैं तो इसका उपयोग जो हम करते हैं अचार के रुप में बनाने में करते हैं सबजी में रो उससे सब्स्साइब नहीं से कैसमें पेंजाक किया जाता है रखρά निटेशनल होता है इसका इसमें प्रोटिन चैल्सियम विटामिन एसई जो है प्रचूर मात्रा में पाया जाता है यह टान ग sing अगर हम बात करें टुझ सो होगा एक सेकंड ऊरिजिन जो है इसका इटली है इटली में इटली इसका ओर्जिन माना जाता इसका उत्पादनी की अगर हम बात करहें तो भारत के अलग-अलग एरियाओं में बिहार उत्तर-प्रदेश, उरीस, पंजाब, पश्रिम बंगाल, पंजाब, हर्याना, महरास्टा में ह होता है लेकिन सबसे ज्यादा उत्पादन जो होता है वेस्ट बंगाल में होता है सबसे अधिक उत्पादन उसके बाद पंजाब में होता है और फिर महरास्टा में होता है कि Zwlei and climate के अगर बात किया जा जो रेतेली लट मिटि है चिकनी चिटनी अच्छी होती है तो किसी भी देटेबल के लिए सबसे अच्छी मिट्टी होती है अ गाल echаний बहुत तक लिए जाते हैं और यह विंटर सीजन क्राफ है यानि सितोर्स जलुआई वाली क्राफ है विंटर सीजन क्राफ है और सब्सक्राइब तापमान जो होगा पांच दसमलब आर्ट से लेकर के 25 से 28 तक इसकी खेती की जाती है और इसके पीछे कारण है क्योंकि अकसर आप देखते होंगे ने बहुता है और पांस होते हैं जहां पे इस कलाइमेट पाया जाता है तो दो से तीन फशलें लेते हैं एक सीजन में तो इसके पीछे कारण है की पहले ली बखेती बखेती बहाएशे लागए बस्टारी बखेती उनलिस यह घुन भिवाँटा वहाइटी थारी की नियर बाउट होता है जब लेट बहुते हैं तब तक थन्डी आ जाती है और उस समय तुम्हें टमप्रेचर डौन हो जाता है पांसे आठ आनेयो रज माना जाता है दस से पंदरा भी होता है तो कोई फिक्स नहीं है लेकिन रहाता है तुम्ही इसलिए इतना जादा टंप्रेट्र में होन्हान है वह लग अल्ग इसट्रा लिभारिति का क्ल्टिवेशन करते हैं फिर सद्ब फिर लें सोन करते हैं दो से तीन एक करती 6 में तकी और इसलिए तहित टंप्रेट्र का तक कि जाती है लेकिन इसकी एक बारायटिह जोटी हम जोटी एक ऐसी वराइटी है जिसको अप्रेल में ही बोया जाता है ऐसके ओंधीम में किसमी कहें मिड़्य सीजन के वरायटी होती है जो डाई से अगस्ट में किया जाएगा जो लेट वराइटी होगी उसको 15 सितंबर से लेकर के 30 अक्टूबर के बीच में बोह जा जाएगा तो नर्सरी डालने का इस समय है जब चार से छे सब्ताबाद नर्सरी तैयार हो जाएगी तो फिर उसकी रुपाई की जाती है तो रुपाई जब करेंगे तो अगेती के लिए पैंतालिस गुड़े पैंतालिस की दूरी लगाएंगे और लेट और अगर है मीड सीजन के तो थोड़ा दूरी बढ़ा देते हैं साथ से पैंतालिस की दूरी कर देते हैं ऐसा क्यों करते हैं और ऐसा करने से ऐसा अगर हम पैंतालिस पैंतालिस दूरी करते हैं जो अर्ली होत के लिए 600 से लेकर के 750 है कारण क्या है कि दूरी कम है तो इसलिए ज्यादा लग रहा है और लेट और मीड सीजन की जो बराइटी होती है उसमें दूरी हम अधिक रखते हैं तो वहां पर सीड रेट कम हो जाता है तो 375 से 400 ग्राम है नीचे आप देखिए तो 375 से लेकर के 400 ग् यह है तो सीड रेट जो होता है दूरी के वज़े से वह कम जादा होता है तो प्रती हेक्टेर का सीड रेट है अर्ली बराइटी 600 से लेकर 750 मिड और लेटर है तो 375 से लेकर के 400 ग्राम प्रती हेक्टेर यूज किया जाता है अब देखिए इंप्रूव बराइटी की अगर और भॉट चीया तो इसमें इंप्रूव जो होती है इसको इसको तीन कैटेगरी में बांटा गया है एक तो अर्ली बराइटी होगी मिड सीजन बराइटी होगी लेट बन्हें बराइटी एक अग अगया को मैंता fund करें तो अर्ली पत्ना है पुषा कैटकी है हाजी पूर जो dasahi the variety कि ya है अगेए मिड-suigion में अगहनी श्नोबाल पूसा घमोह सब्कंदोब फितल सैंसक्यי स्नोबाल कि फ्कुंद टो leurs शल्मार है की विराइटि जो होती है ती है इन वन इस पर इन पुछ ऐसी जो jsou इस्पेसल फिचर स्वरखते हैं उनके बारे में लोग जानते हैं क्या है। एक इसमें बाराइटी जो है आपके व्यक्स पूर्रशा अर्ला अर्ली पअटना है जो कि अर्ला आ की लोकल बरैटी से ग्रव्लप किया गया उस्वी तरह से वाल ग्रकुंट अर्ली उसको भी हाजिपुर की जो लोकल बराइटी से डेपलफ किया गया है पूसा दिपाली है पूसा दिपाली के अगर हम बात करें तो इसको आयराई ने और नियूटेलही के द्वारा डेवलप किया गया है बनाया गया है और इन ब्रीडिंग जो इसमें ब्रीडिंग मेथर्ड यूज किया गया थो इन ब्रीडिंग मेथर्ड को यूज करके बनाया गया है तैयार किया गया है और इसकी क्राफ डिवरेशन जो होती हो एक सो बीस लगबक सौ दिन पे ही पी उसके बाद आता है औरली सींथेटिक बाराए इसको भी ऑैयराइ ने की डियुको किया है और फस्त किजिए है की वह इस फसट इसकी की अज़िवाइ dose सिंथेटिक लिखा गया है दूसरी चीज इसकी खासियत क्या है हुआ है ein komminder the night की तरफ की जो ब्राइड की बिमारी लगती करण में इसको टॉलडेट कर जाती उसका अपरभाव अधिक नहीं पड़ता इसके ऊपर इसके इसलामाबागा'RE ktr का कि GW की यानि कि kriem type का होगा इसलना सरी फालब में आठाथ होता है और पर्ली सेलेक्सन भी जो है उज सको जल्दी बोय को जाता है मैस के जून में बोग या जाता है और एक पूसा हिम जोत सब्सक्रात secrets करने लिए जाता है उसको ग्रोह कर दिया जाता है पूसा हिम जत्री कर दोम्यान चाहिए एक सो फचाव लेकर के logic कर दोग्डैन है पूसा हम जोद की ठीक के इसके लामा अतिसिग्र एक बाइटी है अतिसिग्र नाम से ही पता चल ला है कि कितनी मझन बहुत जल्दी तैयार होती है और ही वाईब्रिड वाराइटी है फैथान रखियेगा अतिसिग्र जो है फ्र Image है नाम है पूसा मेगना तो हाजीपूर में हाजीपूर की जो लोकल बराइटी ती उसमें रिकरेंट सेलेक्शन किया गया और रिकरेंट सेलेक्शन करके तैयार किया गया कि दो मेगना नाम हो नाम है फूसा भू सेलेक्शन बराइटी और इसमें अगहने है जियांट सनो भाल पूसा शुक्रा है पूसा हमं जहां की यहां पर लेट हम लए यहां तक लगता है कि वह अरली बराइटी हैं हूं अप्रिज़ लेकर के जुलाई में अगर बुओई की जाए तो ऐली ब्राइटी यहां पर इसको सही कर लेजेगा ही यहां को अदली में रखिएगा कि इसके अलावा हिसार वन है यह सार बारी टीस है तो इस इन सभी वरायटी के हैं आपकी मिट सीजन की थी टीक जियांट सोनधी उप मतलब बाता है कि कि छो पर्फ होता है उस तरह से गिंभ वायट-कर्ड हो गा इसका बिल्कुल वायट कर्ड हो गाइबovan से चीन है वन्ही होता है वी होता है और इसमें को भी रिक डिक का े ह sagotал बात के उसका वहां पर में सस्व स्पाल में जो कर गारा गया से रिजनल संटर से डिवलप किया गया है और इसके जो इंटर वराइटिल क्रास हैं इंटर व्याम क्रास का मतलब 25 नथा बстранकcuss क्रास को ढ़ा है और इसका भी कर्ड जो होता है वह वाइड होता है इसी तरह से पुछा स्नूफ फॉल वन भी है उसको भी वहीं से डवल प्र दिवलब किया गया है तो ठीक है तो यह सारी वराइटी के बारे हम गया है जो उसके फीचर्स है में नियोडर फट्लाइजर के अगर बात किए थ अगर फार्म यार्ड में नियूर्स की बात करें तो 15-20 प्रतियर चाहिए नाइट्रोजन 120 kg प्रतियर चाहिए फासपोरस 80 kg और पोटास 40 kg प्रतियर इरिगेशन के अगर बात करें तो तो आप्टर ट्रांस्प्लांटिंग एक फर्ष्ट इरिगेशन चाहिए उसके बाद अर्ली क्राफ है तो साथ दिन की यानिक वन वीक पे अंतराल पे आप सिचाहिए कर सकते हैं मीडो लेट है तो 15 से लेकर के 15 दिन के इंटरवल पे हर प्रतेक 15 दिन पर उसकी सिचाहिए की मीड क्राफ है तो 90-120 दिन लगेगा यानि कि ट्रांस्प्लांटिंग के नब के बाद 90-120 दिन लगेगा लेट हगर है तो 110-110 से अधिक समय लग सकता है एक दस से लेकर के 120 दिन या इससे अधिक लग सकता है तो यह हर्वेस्टिंग का डिवरेशन जो है उसकी बात हो गई इ इस पर देख लेकर 100 कुंटल होता है मीड लेट है तो इसके जो होगा आपका धाई सो से लेकर 300 कुंटल प्रती है होता है इसके लावा इनसेक्ट पेस्ट है यहां पर लिखा गया है लाइक काई वेज लाइक कामीन से जो पिछला क्लास चला था या पिछला वीडियो जो उपलब्द कराया गया था आप लोग को उसमें इसके बारे में बताया गया था फिर भी एक बार इसको देख लेते हैं कि क्या मेजर इंसेक्ट होता है क्या मेजर फेस्ट होता है और सटनर प्ट बज базुन रखके कॉर्टेब के 500 शीट कि मतलब होता मतलब है तो इस उसके नीचे वालब इसके लाम ब्लाइट लगते हैं म leaders sport बनता Voice маг पर एक तरह से गलना लगता फूसरी होता है अब नर्सरे के समय में ही लग जाता है geosoft-rot के नाम से भी एक बीमारी लगती तो इसमें में प्राब्लम के रोटिंग प्राब्लम Г क्लिप रखता है इसमें थो रट का प्राब्लम अधिक है निकि पोधियीं में सड़न एक तरह से यह अधिक होती है सरण भी तिस पह definis crimson in और थिये यह सबसे अधिक इंपमारी फससे सबसे परब ह्स्तान है वो है आपकी बटनिंग तो बटनिंग के अगर बात करें तो बटनिंग जो होगा वो बी डबल टी ओ एन आई एन जी बटनिंग और बटनिंग में क्या होता है कि जो कर्ड होता है यानि कि वाइट वाला जो पार्ट होगा वो इसमाल हो जाएगा और साथ में लीफ जो होगी वो भी क्या हो जाएगी छोटी हो जाएगी तो लीफ भी क्या होता है कि समाल हो जाएगा तो होगा क्या कि जब लीफ समाल होगा कर्ड भी समाल होगा मेंस बटन जैसा दिखाई पड़ेगा तो इसलिए इसको बटनिंग कहा जाता है और जो लेफ्स जब इसमाल हो जाती तो उस खेंड को जानि जो छोटा सथ कर्ड बना रहा था उसको घेर भी नहीं पाती है मिसटस को चारों तरफ से कवर नहीं कर पाती है ते बट्निंग के जो सिंटम्स होते हैं यह यही है जैसे इस तरह समझ सकते हैं इसको इमाली जे कड़ है आपका वाइट वाला भाग जिसको आएज खान फूड के रूप में यूज करते हैं इसके अलावा नीचे वाला जो भाग होता है यह आपका इस्टेम हो गया और इसको पिकास पूरूरु रूप से हो नहीं पाता है करड भी छोटा बन जाता है तविम इसको बट निंग कहा जाता है जैसा चलोट बटन से लिया गया है ने आद टीखाइगा पड़ता है पत्ति अगर निकल गई तो उपर सिर्फ वाइट दिखेगा इसलिए बटनिंग होता है अब कारण क्या है बटनिंग होने के पीछे कारण क्या है एक तो कारण यह हो सकता है जो में कारण होता है कि अब आप अगर जो ट्रांस्प्लांटिंग किये हैं पाउधे का वह बहुत हाट एंड ड्राइड वेदर में कर दिये हैं ठीक हाट एंड है याने गहर्मी अधिक रहा होगा कई मार्डश काने शोकी सब्सक्राइब टूसरा जो सबसी imporant है वह विपटल है ठीक है विपट पूछा जाता है विपटल की जात्थ बात है उसको पूछा जाता है तो विपटल जो होता है विपट जो होगा वह लीफ लीफ ब्लेट जो होगा उसका डेवलप्मेंट नहीं हो पाता है लीफ ब्लेट का जैसे आपका मीड रेप तो रहेगा यह पोधा है यह मालीजे है तो जो लीफ है यह इस तरह से जो लीफ का यह ब्लेट वाला पॉर्शन है यह नहीं डेवलप होगा सिर्फ क्या होगा मीड र दिखाई देता, इसको kारण से विब टेल भी कहा जाता है, तो विब टेल होने के पीछे कारण क्या हो सकता है, एक-टो-molly मॉलीबेड्नम की कमी से होगा और समय कब होगा बर्द कि मिर्दा का पांड से कम होगा JN में ज्यादा होता है तो विप्रेट की कमी से होता है की स्पलिंग देख लिजेगा डबलू एच आई पी वीप टेल टीक है यह होगा aver तो यह हो गया इसके अलामात जो एक दीश्री इसरी जो बीमारी लगती यह इसमें एक तो होती है ब्राउनिंग ब्राउनिंग जो होता है यह बॉराउन के कमी से होता और इसमें क्या होता है कि जो पती का कलर होता है वो चेंज हो जाता है यानि डाउन वर्ड की तरफ जो अगर हम नीचे की जो पत्तियां होंगी या पुरानी जो ओल्ड पत्तियां होती है वो कर्ल हो जाती है यानि घूमने लगती है मुणने लगती है उसमें उसमें उसका कलर जो करना है कि अगर उपशार करना है तो इसनों गोड़ान की मात्रा तो उसका उसकर सकते हैं अगर श्राइश की बात करें तो यह Duke प्रत्य बृश है और 13 के इसका इुद्व्छ कर रहे हैं ऑपला नहिंति तो है अउसे syntet ॉप ब्लाइंड नेस जैसा नाम है उसी तरह का इसका फीचर भी है ब्लाइंड नेस का मतलब यह हो गया कि जो कर्ड बनता है यह वाइट वाला कर्ड बनता है इसी का फॉर्मेशन नहीं होगा मिन्स लीप तो होगी लीप पाया जाएगा यह लीप पाया जाएगा लेकिन कर्ड का तो इसके ब्लांट का पर्मेशन नहीं होता है इसको ब्लाइडनेस कहा जाता है और से होता कि प्लांट को अधिक कारण से यह अदिक हम करते हैं वह होता कि कि जब हम टांस प्लांटिंग करते हैं उस में अगर टमप्रेचर बहुत ज्यादा लो है तो उस समय होगा कि पौधे का डेवलमेंट हो नहीं पाता है यानि प्लांट की जो साइज से चोचेर बिमारियां है चार्र मौत है इंपॉर्टेंट है इसके अलमा जो इल्ट की बात अगर हम इसे उसलाय हो अगर नहीं सदर new division पर यालहीं तो एक इसको पीचानिदिव नागर लेटी मैदिव में habe तो हम इसको 85-90 पर रखते हैं इसको हम एक एक महिने तक स्टोर कर सकते हैं अन्य था हम दो से तीन दिन से अधिक इस्टोर कर नहीं सकते हैं इसको तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्राफ है हर तरीके से देखा जाए तो कहीं भी कंफ्यूजन होगा अगर इसमें या किसी तरह के कोश्चन्स मन में आते हैं तो आप लोग बेज़े जग पूछिएगा ओके थैंक यू दन्यवाद